कैसे हो आप लोग? आज आप लोगों को prism से अपवर्तन, prism से अपवर्तन ये पढ़ाने जा रहे हैं। तो इसको देखिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत मज़ेदार भी है। देखिए क्या है, एक prism है, एक prism है तो जैसे इसमें एक रे आएगा, ये रे आया और यहाँ से refraction होगा और ये निर्गत होगा। तो इसको जो बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? आपतित किरण। आपतित किरण, ये हो गया आपतित किरण। ये हो गया निर्गत किरण, बाहर निकल गया निर्गत किरण, कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो prism है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि रेयर, रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रहा है, तो नॉर्मल की ओर मुड़ रहा है। यहाँ पे अगर हम लोग नॉर्मल डालेंगे इस पॉइंट पे, तो नॉर्मल की ओर मुड़ रहा है, तो ये जो है नॉर्मल की ओर मुड़ रहा है, ये बात समझ में आ रहा है। आज जैसे ही ये फिर डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जा रहा है तो नॉर्मल से दूर भाग रहा है, यानी यहाँ पे नॉर्मल डालेंगे हम लोग इस सरफेस पे, ये नॉर्मल देखिए नॉर्मल से दूर भाग रहा है, तो ए एंगल जो हो गया आई हो गया इंसिडेंट एंगल, ये निर्गत एंगल हो गया ई, कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो है prism का एंगल ए बोलते हैं इसको, ए prism का एंगल। अब देखिए चूंकि इसको हम लोग ये जाने वाला था इधर, मुड़ गया इधर, तो इसको एक बढ़ाएंगे हम लोग डॉट डॉट लाइन से, इसको डॉट डॉट लाइन से बढ़ाएंगे हम लोग। इधर जाना चाहिए था लेकिन इधर मुड़ गया। ए वाला रे को बढ़ाएंगे, यहाँ पे ए वाला जो रे है, निर्गत, निर्गत रे जो है, इसको हम लोग बढ़ाएंगे डॉटेड, कहाँ पे कट करता है, यहाँ पे कट किया, ए निर्गत हो गया। तो ये जो इसके साथ जो एंगल बना रहा है, ये वाला, ये एंगल जो बना रहा है, यानी आपतित किरण और निर्गत किरण जो कोण बना रहा है, इसको डी बोलते हैं, इसको बोलते हैं डी। तो डी क्या हो गया, डी जो हो गया ये एंगल, ये गया विचलन कोण, क्या हो गया, विचलन कोण, deviation angle, deviation angle, deviation angle न इतना जो है मुड़ा, बेंड किया रे। अच्छा, आई क्या हो गया, ये तो हो गया आपतन कोण, ये निर्गत कोण हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो है prism से इस प्रकार से अपवर्तन होता है, prism से ये अपवर्तन हुआ और ये डिविएशन एंगल हो गया। तो डिविएशन एंगल परीक्षा में आएगा, डिविएशन एंगल क्या है, तो आपतित किरण और निर्गत किरण के बीच जो कोण बनता है उसको क्या कहते हैं, विचलन कोण कहते हैं। ये बात समझ में आया। और यहाँ पर, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, अपवर्तन हो रहा है, रिफ-, refraction हो रहा है। तो ये आई है, यहाँ पर ये नॉर्मल है, तो ये जो नॉर्मल के साथ जो कोण बनाता है ये, इसको हम लोग बोलेंगे आर वन। और यहाँ जो नॉर्मल के साथ जो कोण बनाता है ये एंगल को हम लोग are to बोलते हैं, are to बोलते हैं। ए आर वन हो गया, ए are to हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो है एक prism हो गया और prism से डिविएशन एंगल डी हो गया, ये prism एंगल हो गया, ये आपतन कोण हो गया, ये निर्गत कोण हो गया, ये अपवर्तन कोण हो गया। पहला पॉइंट के लिए आर वन are to हो गया, इस पॉइंट के लिए अपवर्तन जो है आपतन कोण, और ये हो गया अपवर्तन कोण। तो ये बात समझ में आया prism के बारे में। अब हम लोग देखते हैं कि prism से इसमें तो इसमें जो है एक वेवलेंथ वाला प्रकाश डाले थे। अब हम लोग डालेंगे वाइट रे। वाइट रे इसमें अगर हम लोग डालेंगे तो क्या होगा, ये सात रंगों में विभक्त हो जाएगा prism में। आप उसको देखते हैं, देखिए प्रकाश जो होता है ना उसमें सात रंग होता है, सात कलर होता है। यानी वाइट रे जो होता है, वाइट रे जो होता है, वाइट रे जो होता है इसमें सेवन कलर होता है। कितना होता है? सात कलर होता है, सात कलर होता है, सेवन कलर्स होता है। वाइट रे में सेवन कलर्स होता है। क्या क्या होता है तो देखिए, वाइट रे में सेवन कलर्स होता है, ये बात पता है। तो पहला क्या है, ऊपर से देखेंगे हम लोग तो रेड हो जाएगा। सबसे पहला क्या है, लाल, लाल है। दूसरा नंबर में क्या है, लाल है, नारंगी है, नारंगी है। तीसरा नंबर में क्या है, लाल नारंगी पीला है, लाल नारंगी पीला। चौथा नंबर में क्या है, हरा है। पांचवा नंबर में क्या है, लाल नारंगी पीला हरा नीला है। छठा नंबर में कौन सा कलर है, कौन है, जामुनी है। वो सातवां नंबर में कौन सा कलर है, बैंगनी है, बैंगनी कलर है, सात कलर। तो ये सात कलर है। लाल रंग का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होता है और सबसे कम वेवलेंथ बैंगनी का होता है। वेवलेंथ, वेवलेंथ क्या होता है, ये देखिए पिक्चर में, ये समझ में आया। तो लाल रंग का वेवलेंथ ज़्यादा होता है और बैंगनी का वेवलेंथ कम होता है। जिसका वेवलेंथ ज़्यादा होगा वो विचलन उसका कम होगा, और जिसका वेवलेंथ जो है कम होगा उसका विचलन ज़्यादा होगा। ये बात समझ में आ गया। अब हम लोग देखते हैं कि prism से वाइट कलर जाएगा तो किस तरह इसका डिस्पर्सन होगा, तो देखते हैं। तो देखिए ये prism है, ये prism है, ये prism है, ठीक है। एक वाइट रे आ रहा है, ठीक है, श्वेत प्रकाश आ रहा है ये, वाइट रे है। अब जो है ये जो क्या होगा, ये इसमें से गुजरेगा तो इसका अलग अलग में बदल जाएगा, क्योंकि सबका अलग अलग वेवलेंथ है तो अलग अलग स्पीड होगा। तो यहाँ जिस पे गुजरेगा सब अलग अलग हो जाएगा। रेड ऊपर जाएगा, रेड, उसके बाद ऑरेंज आएगा, उसके बाद येलो आएगा, उसके बाद ग्रीन आएगा, उसके बाद ब्लू आएगा, उसके बाद इंडिगो आएगा, वायलेट आएगा, इंडिगो आएगा, उसके बाद वायलेट आएगा। तो ये जो है सात रंग में जो है ये विभक्त हो जाएगा। ये रेड होगा आर, रेड के बाद ऑरेंज आएगा, ऑरेंज, क्योंकि इसका विचलन कौन सबसे ज़्यादा विचलन कौन इसका होगा, लाल, ऑरेंज, येलो आएगा, ग्रीन आएगा, जी, ए ग्रीन आएगा, उसके बाद ब्लू आएगा, उसके बाद जो है इंडिगो आएगा, आई, इसके बाद वायलेट आएगा। तो इस तरह से सात रंग में जो है ये विभक्त हो जाएगा, क्योंकि सबका अलग अलग वेवलेंथ है, अलग अलग चाल है, सब अलग अलग हो जाता है। और चूँकि इसका विचलन ज़्यादा होगा क्योंकि वेवलेंथ कम है, इसका विचलन कम होगा क्योंकि वेवलेंथ ज़्यादा है। इसको देख लीजिए पिक्चर में भी, पिक्चर में भी देखिए, ये देखिए। तो ये बात समझ में आया होगा कि अलग अलग वेवलेंथ के कारण इसमें अलग अलग वेलोसिटी होगा, जिसके चलते ये सात रंगों में बढ़ जाएगा। ये है Spectrum, इसको क्या बोलते हैं, Spectrum बोलते हैं, इसको Spectrum बोलते हैं। तो ये बात समझ में आया होगा। अब जो है आ गया scattering of light. किस कलर का स्कैटरिंग ज़्यादा होगा, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा है उसका स्कैटरिंग कम होगा। यानी हवा में जो छोटे छोटे कण होता है, हवा में जो छोटे छोटा कण होता है उसमें प्रकाश आता है, तो जिसका वेवलेंथ ज़्यादा है उसका जो है स्कैटरिंग नहीं हो पाता है, कम होता है, और जिसका वेवलेंथ कम है वो स्कैटर हो जाता है, हमने बिखर जाता है।
तो इसी कारण से जो है आसमान जो है स्काई ब्लू दिखता है, क्योंकि scattering of light blue ray का स्केटरिंग ज़्यादा होता है। तो स्केटरिंग जो होता है, scattering of light, scattering of light जो होता है वो inversely proportional to fourth power of wavelength, fourth power of wavelength होता है। यानी जिसका वेवलेंथ कम है उसका स्केटरिंग ज़्यादा होगा, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा है उसका स्केटरिंग, इस जिसका वेवलेंथ कम है स्केटरिंग ज़्यादा होगा, जिसका वेवलेंथ ज़्यादा है उसका स्केटरिंग कम होगा। ये बात समझ में आया। अब इसका बहुत कुछ दिखाते हैं, क्या क्या एप्लीकेशन है देखते हैं। तो बच्चों इतना समझ में आया। अब देखिए कि आसमान ब्लू क्यों दिखता है, क्योंकि ब्लू कलर का स्केटरिंग ज़्यादा होता है, उसका वेवलेंथ कम होता है। ये बात समझ में आया। सूर्य जो है, सूर्य जो है लाल क्यों दिखता है उगने के टाइम और डूबने के टाइम, सनराइज और सनसेट के टाइम, क्योंकि ब्लू रंग का तो स्केटरिंग हो जाता है तो हमारे आंखों तक लाल रंग ही आ पाता है, इसलिए लाल दिखता है। इसका भी देखिए, ये बात समझ में आया। और जो है इंद्रधनुष जो होता है वो बरसात के बाद ही होता है। जो लिटिल ड्रॉप हवा में तैरता है उसमें प्रकाश प्रवेश करता है तो एक prism की तरह काम करता है वो, और वो सात रंगों में विभक्त हो जाता है, इसलिए वो सात कलर का इंद्रधनुष दिखाई पड़ता है। हम लोग को इंद्रधनुष जो है इस तरह दिखाई पड़ता है, rainbow इस तरह दिखाई पड़ता है, इस तरह दिखाई पड़ता है, इस तरह दिखाई पड़ता है, इधर रेड दिखाई पड़ता है, इधर लास्ट में जो है वायलेट दिखाई पड़ता है, ये सात कलर दिखाई पड़ता है इस तरह से, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात कलर इस तरह से दिखाई पड़ता है। लेकिन यही चीज़ को red, L, red, orange, yellow, yellow, green, blue, indigo, violet, ये सात कलर का दिखाई पड़ता है rainbow में। लेकिन अगर हवाई जहाज से इसको देखेंगे तो पूरा एक गोल चक्का की तरह दिखेगा। तो ये भी देखिए, ये देखिए।
समझ में आया होगा। तो बच्चों जो है ये scattering of light समझ में आया होगा, Spectrum समझ में आया होगा, ये सेवन कलर्स, सन क्यों लाल दिखता है सनसेट और सनराइज में, ये भी बात समझ में आया होगा। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। और यही लास्ट टॉपिक था प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन में। तो धन्यवाद बच्चों, और चैनल को लाइक कीजिए, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।